नमस्कार, मैं हरीश कुमार, स्वागत है आपका Studybhugol में। आज हम भूकंप पर चर्चा करेंगे। इस लेक्चर में हम देखेंगे भूकंप क्या होता है और भूकंपों का वर्गीकरण क्या है। इसके साथ ही हम सिस्मोलॉजी, भूकंप विज्ञान, शॉक, आघात, focus, hypocenter, उद्गम केंद्र, एपिसेंटर, अधिकेंद्र, आइसोसिस्मल लाइन, समभूकंपीय रेखा, होमोसिस्मल लाइन, सहभूकंपीय रेखा, सिस्मोग्राफ, भूकंप मापी, सिस्मोमीटर, भूकंप मीटर आदि के बारे में चर्चा करेंगे। भूकंप का साधारण अर्थ है भूमि का कंपन, कांपना अर्थात पृथ्वी का हिलना। आकस्मिक संचलन के द्वारा उत्पन्न पृथ्वी के कंपन को भूकंप कहते हैं। प्राकृतिक अथवा मानव निर्मित तनाव द्वारा पृथ्वी के अंदर होने वाले संचलन को भूकंप कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि भूकंप भूतल की गति होती है जो मंद थरथराहट से लेकर प्रचंड हो सकती है, जो भवनों को हिला सकने तक में समर्थ होती है। मैस लेवल के अनुसार भूकंप धरातल के ऊपरी भाग की वह कंपन विधि है जो कि धरातल के ऊपरी अथवा निचली चट्टानों के लचीलेपन, गुरुत्वाकर्षण की समस्थिति में क्षणिक अवस्था में आरंभ होती है। भूकंपों का अध्ययन करने वाले विज्ञान को हम सिस्मोलॉजी कहते हैं। भूकंप के कारण जब धरातल पर कंपन होता है तो उसे आघात शॉक कहते हैं, जिससे आघात तरंगे शॉक वेव्स उत्पन्न होती हैं। भूकंप के मूल उद्गम स्थल को उद्गम केंद्र या केंद्र, focus या hypocenter कहा जाता है। जैसे कि इस चित्र में ये एक फॉल्ट लाइन है जिसके सहारे चट्टानें गति कर रही हैं। भ्रंश रेखा के सहारे चट्टान नीचे की तरफ गमन कर रही है। इस बिंदु को focus कहते हैं या उद्गम केंद्र या hypocenter, जहां से भूकंप की उत्पत्ति होती है। केंद्र के ठीक ऊपर भूतल पर स्थित स्थान को भूकंप का अधिकेंद्र एपिसेंटर कहते हैं। यहाँ भूकंपीय तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं। इस चित्र में ये focus बिंदु है हमारा, ये फॉल्ट लाइन है। इस focus बिंदु के ठीक ऊपर एपिसेंटर है, अधिकेंद्र है। यहाँ भूकंपीय तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं। ये शॉक वेव्स हैं। केंद्र से बढ़ती दूरी के साथ इनकी तीव्रता में कमी आने लगती है। भूकंप की तीव्रता तथा इससे होने वाली हानि अधिकेंद्र पर अधिकतम होती है और इससे दूर जाने पर हानि कम होती जाती है। एक समान भूकंप तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को समभूकंप रेखा आइसोसिस्मल लाइन कहते हैं। जैसा कि इस चित्र में हम देख रहे हैं, स्केल पर एक से तीन इंटेंसिटी तक के भूकंप बाहरी परिधि पे हैं। चार नंबर की तीव्रता का उससे अंदर है।
पाँच नंबर की तीव्रता और अंदर है और सबसे अधिक तीव्र जो है छः सात एकदम मध्य में है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ईपी सेंटर से एक समान भूकंप तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को सम भूकंप रेखा या आइसोसिस्मल लाइन कहते हैं। एक समय पर पहुँचने वाली तरंगों को मिलाने वाली रेखा को सह भूकंप रेखा होमोसिस्मल लाइन कहते हैं। जैसे इस चित्र में हम देख सकते हैं, ये focus है, हमारा उद्गम केंद्र है। जस्ट इसके ऊपर धरातल पे ईपी सेंटर हमारा अधिकेंद्र है और उसके चारों ओर ये शॉक वेव्स हैं। ईपी सेंटर से एक समान भूकंप तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को हम सम भूकंप रेखा या आइसोसिस्मल लाइन कहते हैं। और इसी तरह एक समय पर पहुँचने वाली तरंगों को मिलाने वाली रेखा को हम सहभूकंप रेखा होमोसिस्मल लाइन कहते हैं। भूकंपीय तरंगों के मापने के यंत्र को भूकंप मापी, सिस्मोग्राफ अथवा भूकंप मीटर, सिस्मोमीटर कहते हैं। जैसा कि पहले ही बताया गया है कि भूकंप की तीव्रता तथा इससे हो, होने वाली हानि अधिकेंद्र पर अधिकतम होती है और इससे दूर जाने पर हानि कम होती जाती है। जैसा कि इस चित्र में आप देख सकते हैं कि अधिकेंद्र पर ग्राफ काफी अप डाउन हो रहा है और जैसे जैसे दूर जा रहा है वो फ्लैट होते चला जा रहा है। भूकंपों का वर्गीकरण। भूकंपों को दो वर्गों में बांटा जाता है, उत्पत्ति के कारणों के अनुसार और उद्गम केंद्र की गहराई के अनुसार। उत्पत्ति के कारणों के अनुसार में इसको चार भागों में बांटते हैं, विवर्तनिक भूकंप, ज्वालामुखीय भूकंप, संक्षिप्त भूकंप, विस्फोटक भूकंप। इसी तरह उद्गम केंद्र की गहराई के अनुसार इसको तीन भागों में बांटते हैं, उथले भूकंप, मध्यवर्ती भूकंप, गहरे भूकंप। में सबसे पहला है विवर्तनिक भूकंप। यह भूकंप का सबसे सामान्य रूप है। यह आमतौर पर पृथ्वी की क्रस्ट में मौजूद प्लेटों की गति के कारण होता है, जिन्हें टेक्टोनिक प्लेट कहा जाता है। इस चित्र में तीन तरह की प्लेट सीमाओं अथवा किनारों को दर्शाया गया है। सबसे पहला है रचनात्मक प्लेट किनारा, इसे अपसारी प्लेट सीमाएँ भी बोलते हैं, डाइवर्जन प्लेट। इसमें दो प्लेटें एक दूसरे से विपरीत दिशा में गमन करती हैं और नीचे से मैग्मा बाहर निकल के कटक का निर्माण करता है। दूसरा है अभिसारी सीमाएँ, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज। इसमें दो प्लेटें आपस में टकराती हैं, इसमें दो प्लेटों का अभिसरण होता है और एक प्लेट नीचे की तरफ गमन करती है। इसे विनाशात्मक किनारा भी कहा जाता है। तीसरा इसमें है रूपांतरित प्लेट सीमाएँ। इसमें दो प्लेटें एक दूसरे के पास से गुजर जाती हैं, न तो इसमें निर्माण होता है और न ही कुछ विनाश। दूसरा है ज्वालामुखीय भूकंप। जब ज्वालामुखी विस्फोट होते हैं तो उनके निकटवर्ती क्षेत्रों में हलचल होती है, जिसे भूकंप कहते हैं। कई बार लावा बाहर आने का प्रयास करता है, परंतु ऊपर की कड़ी शैलों के अवरोध के कारण वह बाहर नहीं आ सकता और ऊपर की चट्टानों में कंपन पैदा कर देता है। इस चित्र में देखा जा सकता है कि मैग्मा बाहर निकलने का प्रयास कर रहा है, मगर कठोर चट्टान होने के कारण वह बाहर नहीं आ पा रहा, जिस कारण यहाँ भूकंप की उत्पत्ति होती है। अगला है संक्षिप्त भूकंप और विस्फोटक भूकंप। ये दोनों भूकंप ही मानव निर्मित कारणों से उत्पन्न होते हैं। संक्षिप्त भूकंप, इस प्रकार का भूकंप भूमिगत खानों में आता है। मुख्य कारण चट्टानों के भीतर उत्पन्न दबाव होता है। ऐसे भूकंप उन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं जहां पे खनन क्रिया होती है। लास्ट इसमें विस्फोटक भूकंप। इस प्रकार का भूकंप कृत्रिम प्रकृति का होता है, जिसका अर्थ है कि यह मानव निर्मित गतिविधियों द्वारा उत्पन्न होता है। परमाणु विस्फोट जैसे जमीन पर उच्च घनत्व विस्फोट विस्फोटक भूकंप का प्राथमिक कारण है। उद्गम केंद्र की गहराई के अनुसार भूकंपों को तीन वर्गों में बांटा गया है: उथले भूकंप, मध्यवर्ती भूकंप, गहरे भूकंप। उथले भूकंप पृथ्वी के ऊपरी धरातल से 70 किलोमीटर की गहराई में उत्पन्न भूकंप इसके अंतर्गत आते हैं। ये सभी भूकंप पेटियों में पाए जाते हैं। भूकंपों का सबसे अधिक प्रतिशत इसी समूह में आता है। इस चित्र में ये ब्लू कलर के जो focus पॉइंट बने हैं, ये उथले भूकंप के उदाहरण हैं, जो धरातल के एकदम नजदीक होते हैं। ये धरातल से 70 किलोमीटर की गहराई तक उत्पन्न होते हैं। अगला है मध्यवर्ती भूकंप, इंटरमीडिएट earthquake. ये 70 से 300 किलोमीटर की गहराई में उत्पन्न होते हैं। इनको हम येलो focus पॉइंट से देख सकते हैं। और लास्ट है गहरे भूकंप, डीप earthquake. ये 300 से 670 किलोमीटर की गहराई वाले हैं। इनको हम रेड focus पॉइंट से देख सकते हैं। मध्यवर्ती एवं गहरे उद्गम केंद्र वाले भूकंप संख्या एवं वितरण में सीमित होते हैं। साधारणतः ये अभिसारी प्लेट के पार्श्ववर्ती क्षेत्रों तक ही सीमित हैं। उद्गम केंद्र focus की गहराई बढ़ने के साथ साथ भूकंप के द्वारा निकलने वाली ऊर्जा में कमी हो जाती है। 70 किलोमीटर से अधिक गहराई में उत्पन्न भूकंपों की ऊर्जा धरातल तक पहुंचते पहुंचते कम हो जाती है। अधिकतर बड़े भूकंप कम गहराई के उद्गम के केंद्र वाले होते हैं। तो ये था भूकंप क्या होता है और भूकंपों का वर्गीकरण। भूकंप से संबंधित अन्य विवरणों को हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।